Hello class, my name is Shubham Sharma and I am here to present our next lecture of new chapter. ठीक है बेटा, आज का जो टॉपिक होने वाला है एक नया टॉपिक होने वाला है और हम अपने आसपास की सोसाइटी के अंदर किस तरीके का कंपोजिशन देखते हैं लोगों का, मतलब किस तरीके से हमारी जो सोसाइटी है, हमारा समाज है, वो बना हुआ है। ठीक है, चैप्टर का नाम है बेटा UNDERSTANDING DIVERSITY। दो टर्म है, मतलब हमें क्या समझना है, पहले हमें एक समझ डेवलप करनी है, एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है टुवर्ड्स द डाइवर्सिटी। चलो अब आता है कि सर ये डाइवर्सिटी क्या है, क्या हमको समझना है। हम तो देखते हैं हमारे आसपास लोग रह रहे हैं, अच्छे से रहते हैं सब लोग, ठीक है। अब आप देखोगे कि जो डाइवर्सिटी है कहीं ना कहीं हमको डेली रूटीन के अंदर फील होती है। जैसे अगर हम अपनी क्लास के अंदर बैठे हुए हैं, ठीक है, तो आप देखोगे कई डिफरेंट टाइप के लोग, डिफरेंट टाइप के स्टूडेंट्स आपके साथ में बैठे हुए हैं, ठीक है। अब आप देखोगे कुछ लोगों का अगर हम बात करें तो कुछ ना कुछ उनके अंदर चेंजमेंट आपको वैरायटी देखने को मिलती है। अब वो क्या डिफरेंसेस हैं जो आपको दूसरे लोगों से थोड़ा सा डिफरेंट डिफ्रेंशिएट करता है, ठीक है। आप देखोगे कहीं ना कहीं जो सामने वाला अदर पर्सन है उसका हो सकता है वो क्लोथिंग सेंस उसका अलग हो, उसके कपड़े पहनने का तरीका अलग हो, ठीक है। कुछ लोगों का हो सकता है आपसे लैंग्वेज अलग हो, ठीक है। तो अब हम बात करने वाले हैं बेसिकली बेटा वैरायटी के बारे में, जो लोगों के अंदर आप देखते हो कि क्या डिफरेंसेस देखने को मिल रहा है, वही हमारी क्या बन जाएगी, डाइवर्सिटी बन जाएगी। चलिए अब हम अपने आसपास का है एग्जाम्पल देखेंगे। आप देखोगे कि जिस भी आप लोकेलिटी में रह रहे हो, जिस एरिया के अंदर रह रहे हो, वहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ लोग रहते होंगे, ठीक है। अब उसके अंदर आपको क्या ऑब्जर्व करना है बेटा, आपको ऑब्जर्व करना है क्या वो सभी की लैंग्वेज एक जैसी है, ठीक है, क्या वो सभी एक रिलीजन के हैं यानी एक धर्म के हैं, ठीक है, क्या उनकी कास्ट एक जैसी है। तो आप देखोगे कि अगर हम इंडिया की बात कर रहे हैं बेटा, तो इंडिया कैसी कंट्री देखने को मिलती है आपको, एक आपने हर बार सुना होगा India is a diverse country. Normal terms में अंदर आप लोग सुनते रहते हैं, आप लोगों ने न्यूज़ वगैरह के अंदर भी सुना होगा। तो आप देखोगे diversity is a variety of differences available in people. लोगों के बीच में जनरली आप देखोगे तो कुछ ना कुछ डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। जैसे अगर मैं बात करता हूँ हिंदी के अंदर मैं कंफर्टेबल हूँ तो मेरे साथ मेरा लैंग्वेज डिफ्रेंशिएशन का बेस बन जाएगा, ठीक है। अदर वाला पर्सन है वो इंग्लिश में बात कर रहा है, कोई मराठी में बात करता है, ठीक है। फर्स्ट ये डिफरेंस देखने को मिल गया किसके बेसिस पर, लैंग्वेज के बेसिस पर। चलिए फिर आता है हमारा रिलीजन। आप देखोगे कुछ लोग कहाँ पर जा रहे हैं, टेम्पल्स के अंदर जाते हैं, कुछ लोग मॉस्क के अंदर जाते हैं मतलब मस्जिदों के अंदर जाते हैं, कुछ लोग चर्च के अंदर जाते हैं, कुछ गुरुद्वारे के अंदर जाते हैं। यही मेन चीज़ें आपको देखने को मिलती है। तो आप देख रहे हो इसके बेसिस पर भी हम क्या देख सकते हैं, लोगों के बीच में डिफ्रेंशिएशन किया जा सकता है, उनके बीच के डिफरेंसेस को देखा जा सकता है। और किस चीज़ के ऊपर आप देख सकते हो, जेंडर के ऊपर भी देख सकते हैं हम।
या तो बॉय हैं या फिर गर्ल हैं, ठीक है। ये हमारा जेंडर बेस्ड हो गया। और अगर हम बात करेंगे कि हमारा जो डाइवर्सिटी है कहीं ना कहीं हमारे कुछ चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है। जैसे अगर आप लोकल क्लासेस, अगर अपनी लोकेलिटी के अंदर देखेंगे तो हो सकता है कि वो सभी लोग हिंदी बोल रहे हैं, बट उनके बात करने का जो एक्सेंट होता है वो चेंज होता है। वो किसके ऊपर डिपेंड करता है? कई बार डाइवर्सिटी हमारी लोकेलिटी के ऊपर भी डिपेंड करती है, किस लोकेलिटी के अंदर हम रह रहे हैं, या फिर हम कहीं से जब मूव करके आते हैं। आप देखोगे जब एक पर्सन जो महाराष्ट्र से बिलोंग करता है वो हमारे नॉर्थ इंडिया के अंदर आता है, यानी कि दिल्ली, पंजाब, हरियाणा की साइड आता है, तो आप देखोगे कि उसका जो एक्सेंट है, जो बात करने का तरीका है, वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है अदर लोगों से, ठीक है। ऐसे ही क्या होगा जब हमारे यहाँ का कोई पर्सन किधर की साइड जाएगा, सदर्न इंडिया के अंदर जाएगा, साउथ इंडिया के अंदर जाएगा, आप देखोगे तब उनका जो क्या है, हमारा जो फूड हैबिट्स हैं उनके अंदर चेंजमेंट आता है, आता है ना बेटा। आप देखते हो कि वहाँ पर different type of foods consume किया जा रहा है। तो ये सारे बेसिस हैं हमारी डाइवर्सिटी के। समझ में आ गया? So this is the simple meaning of diversity, that it is the various differences between the people. अब उसका बेस क्या क्या हो सकता है बेटा? बेस हो सकता है हमारा रिलीजन हो सकता है, हमारी कास्ट हो सकती है, ठीक है। अगर आप देखोगे कि एक पर्टिकुलर एरिया है जहाँ पर एक ही रिलीजन के लोग रहते हैं, बट हो सकता है कि वो डिफरेंट कास्ट को बिलोंग करते हों, उनकी जातियाँ अलग-अलग हों। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं डिपेंड करती हैं बेटा हमारे लोकेलिटी के ऊपर, हमारे बिहेवियर के ऊपर, ठीक है। हम देख सकते हैं कि डाइवर्सिटी क्या करती है बेटा। कई की बार आपको लग रहा है कि सब जब अलग-अलग लोग हैं तो क्या इससे हमारी कंट्री है वो यूनाइट हो पाएगी, ठीक है। बट आप देखोगे कि अगर सभी लोगों को इक्वल ट्रीट किया जा रहा है then the diversity will come with the unity. अगर डाइवर्सिटी आप लोगों ने देखा, अब आपने देखा कि इंडिया के अंदर अगर देखें हम तो काफ़ी ज़्यादा रिलीजन्स देखने को मिलते हैं, लैंग्वेजेस देखने को मिलती हैं, ठीक है। आपको फूड हैबिट्स देखने को मिल जाएगी, different type of clothing sense देखने को मिल जाएगा आपको लोगों के बीच में। तो ये क्या करेगा बेटा, कहीं ना कहीं आपको बताएगा कि इंडिया एक डाइवर्स कंट्री है। बट आप इसके साथ साथ ही देखेंगे कि हमारी जो कंट्री है वो कैसी है बेटा, यूनाइटेड है। वो यूनाइट कैसे हो रही है बेटा, कहीं ना कहीं हमारे अंदर एक फील डेवलप होता है। अगर हम देखेंगे कि हम मैच देख रहे हैं, क्रिकेट मैच देख रहे हैं, ठीक है, अब हमारा मैच हो रहा है किसी अदर कंट्री के साथ, तो हम सब किसकी तरह चीयर करते हैं बेटा, एज अ इंडियन चीयर करते हैं ना, that the India should win, India को जीतना चाहिए, है ना। आप देखोगे जैसे अगर आप क्लास के ऊपर अपना एग्जाम्पल लेना चाहो तो अभी क्या चल रहा है, कंपटीशन चल रहा है क्लास सिक्स और सेवेंथ के बीच में एक कोई डिबेट कंपटीशन है। तो आप देखोगे कि हो सकता है आपकी क्लास से सिर्फ दो ही बच्चों ने क्या किया है, पार्टिसिपेट किया हुआ है, ठीक है। बट आपकी जो पूरी क्लास है वो किसको सपोर्ट करेगी बेटा, बताओ किसको सपोर्ट करेगी? वो करेगी सिक्स क्लास को, ठीक है। जो सेवेंथ वाले हैं वो सेवेंथ को करेंगे। तो आप देख रहे हो कहीं ना कहीं एक फील होती है ना अपनेपन का। तो ये सारी चीज़ें हैं that when we are being treated equally the diversity will come with the unity. आप देखोगे कैसे आप यूनाइट हो गए। हो सकता है आप अलग-अलग रिलीजन से आते हो एक क्लास के अंदर, ठीक है, या फिर आपके फूड हैबिट्स अलग हो, आपका खाने का पैटर्न अलग हो, या फिर हम देखेंगे हमारा क्लोथिंग सेंस अलग है, हमारा कल्चर अलग है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमको एक बेस प्रोवाइड करती हैं बेटा डाइवर्सिटी को समझने का। अब देखो यहाँ तक समझ में आ गया है। अब आप देखोगे कि what are the reasons behind this diversity. अब ये सारी चीज़ें जब हमारे सामने डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं तो कहीं ना कहीं बेटा हमारे सामने क्या होना चाहिए, कोई एक रीज़न होना चाहिए हमारे आगे, है ना। चलिए, तो आप देखोगे कि रीज़न है कहीं ना कहीं हमारी लोकेलिटी के ऊपर डिपेंड करते हैं। मतलब जो भी हम देख रहे हैं, फील कर रहे हैं, वही कहीं ना कहीं चलकर आगे क्या हो जाएगा, हमारे उस ट्रेडिशन के अंदर आ जाएगा या फिर ट्रेंड के अंदर आ जाएगा, ठीक है। अब आप देखोगे ट्रेडिशन कैसे बन रहा है। आप फील करोगे कि हमारी जो फैमिली है बेटा, इसके अंदर पूजा करने का पाठ, पूजा पाठ करने का थोड़ा सा तरीका अलग हो सकता है, the way of worshipping other family से अलग हो सकती है, ठीक है। मे बी हमारा रिलीजन एक है बट हमारा वे ऑफ वर्शिपिंग क्या है, थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट हो सकता है according to our family rituals. हमारे जो फैमिलीज हैं उसके अंदर क्या होता है, धीरे धीरे कोई रिचुअल्स, मान्यताएँ डेवलप होती हैं, ठीक है। तो उन्हीं से हम क्या समझ सकते हैं कि जो हमारा ट्रेडिशन है वो कहीं ना कहीं किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है बेटा, हमारी लोकेलिटी के ऊपर। जिस भी एरिया के अंदर हम रह रहे हैं वहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, एक पर्टिकुलर ट्रेंड देखने को मिलेगा, एक ट्रेडिशन देखने को मिलेगा। जैसे आप देखोगे बेटा, हम बात करें तो जैसे अभी हमारे सामने गणेश पूजा का एक फेस्टिवल आता है, ठीक है। तो आप देखोगे इसको कितना ज़्यादा सेलिब्रेट किया जाता है throughout the year, throughout the India, ठीक है। बट आप उसके साथ साथ क्या देखोगे, इसको महाराष्ट्र के अंदर काफ़ी ज़्यादा हैप्पीनेस के साथ, काफ़ी ज़्यादा जील के साथ क्या किया जाता है, इसको सेलिब्रेट किया जाता है। काफ़ी ज़्यादा लोगों के अंदर क्या होता है, हैप्पीनेस होती है ना। तो इसी तरीके से क्या हो रहा है कि ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे लोकेलिटी के ऊपर डिपेंड करती है। चलो अब हम देखेंगे, देखो learnings from the parents and the elders. अब हम कुछ चीज़ें किससे हम सीखते हैं बेटा, हम अपने आसपास से सीखते हैं। Our family is considered as the first school of a child. किसी भी बच्चे का फर्स्ट स्कूल जो है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है बेटा, उसकी फैमिली के ऊपर। तो वो जो चीज़ें देख रहा है, अपने आसपास के लोगों से सीख रहा है, the learning from his parents and their elders, तो वो क्या करेगा, उन चीज़ों को अपने डेली रूटीन के अंदर, उस ट्रेडिशन के अंदर उसको फॉलो करेगा। ट्रेंड आप देखोगे बेटा, ट्रेंड क्या है, ट्रेंड एक ऐसी चीज़ है जो किसी लोकेलिटी के अंदर चलता जा रहा है, ठीक है। चलो ये चीज़ें हो गई बेटा। फर्स्ट हमारे पास जो रीज़न आपको देखने को मिल गया वो होता है हमारा सराउंडिंग्स। जिस भी एरिया के अंदर हम रह रहे हैं कहीं ना कहीं वो हमारी लाइफ को, हमारे वे ऑफ थिंकिंग को इफेक्ट करता है। चलिए अब आता है बेटा रीजनल रिक्वायरमेंट्स। चलिए इसको नॉर्मल तरीके से समझते हैं। अगर हम लोग राजस्थान के अंदर रह रहे हैं, ठीक है ना, तो यहाँ पर आपको कैसा देखने को मिलता है बेटा, काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम हीट देखने को मिलती है। तो आप देखोगे कि जो राजस्थान का डेजर्ट वाला पार्ट है, या फिर अपन नॉर्मल अगर हम बात करें राजस्थान की, तो आप लोगों ने देखा होगा कुछ लोग क्या करते हैं बेटा, अपने सिर के ऊपर पगड़ी पहनते हैं, है ना, एक पगड़ी पहनते हैं, एक हेड गियर होता है बेटा। तो आप देखोगे तो फील करोगे कहीं ना कहीं इसका रिलेशन किससे जुड़ा हुआ है बेटा हमारा, इसका रिलेशन जुड़ा है पगड़ी पहनने का हमारे लोकल रिक्वायरमेंट से, किसी भी एक एरिया के अंदर होने वाले क्लाइमेटिक कंडीशंस के ऊपर या फिर जो वेदर रहता है वहाँ पर उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, अपने क्लोथ्स को, अपने फूड को उसके अकॉर्डिंग अडॉप्ट कर लेते हैं। चलिए समझते हैं। तो आप देखोगे राजस्थान के अंदर जो डेजर्ट वाला पार्ट है या फिर जो राजस्थान का मोस्ट ऑफ द पार्ट कैसा समझा जाता है, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर हीट रहती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस हीट से बचने के लिए क्या देखोगे आप, लोग क्या पहन रहे हैं बेटा, हेड गियर पहन रहे हैं, जिसको हम पगड़ी के नाम से जानते हैं। तो आप देखोगे जो पगड़ी है बेटा, यही क्या कर रही है हमको, जो एक्सट्रीम स्कॉर्चिंग हीट है उससे प्रिवेंट कर रही है, ठीक है ना। चलो आप देखो होगा आपने हमारे राजस्थान के अंदर या most of the north India के अंदर आप क्या फील करते हो बेटा, गर्मियों के टाइम पे लू चलती है, ठीक है ना, एक जो गर्म हवाएँ चलती हैं, जो विंड चलती है हॉट, उसको क्या बोलते हैं, लू बोलते हैं। तो उससे बचने के लिए हम क्या देखेंगे बेटा, पगड़ी को यूज़ करते हैं, ठीक है। अब देखते हैं क्लोथिंग सेंस को तो इसने कर दिया, अब हम देखेंगे जो रीजनल एरियाज़ हैं वो क्या करते हैं बेटा, हमारे फूड हैबिट्स को भी कहीं ना कहीं इफेक्ट करते हैं। अब ये कैसे करते हैं, तो आप देखोगे कि अगर हम नॉर्थ इंडिया के अंदर हैं तब यहाँ पर आप क्या देखोगे किसका ज़्यादा यूज़ किया जाता है बेटा, वीट का ज़्यादा यूज़ किया जाता है, गेहूँ का ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। बट अगर हम साउथ साइड में जाएंगे तब आपको क्या देखने को मिल रहा है बेटा, वो लोग किसके ऊपर डिपेंड हैं, वो लोग कहीं ना कहीं ज़्यादातर अपने फूड रिक्वायरमेंट्स के लिए राइस के ऊपर डिपेंडेंट हैं और वहाँ पर मिलने वाली सी फूड के ऊपर डिपेंडेंट हैं, ठीक है ना। चलो आप लोग देखोगे यहाँ पर अब जो हमारी रीजनल रिक्वायरमेंट्स हैं ये किसके ऊपर डिपेंड हो रही हैं, ये भी लोकेलिटी के ऊपर हैं। जैसे अगर हम राजस्थान के अंदर हैं तो यहाँ पर हम किस तरीके के क्लोथ्स पहन रहे हैं। अगर हम लोग क्लोथ की ही बात करें तो आप देखोगे कि वो सारे एरियाज़ जो किसके पास हैं, किसी वाटर बॉडीज़ के पास हैं, तो लोग क्या करेंगे, अपना जो कपड़े हैं उनको उसके अकॉर्डिंग पहनने वाले हैं, ठीक है। जहाँ पर ह्यूमिडिटी है वो उसके अकॉर्डिंग उसको यूज़ करेंगे। आप देखोगे जो वाटर बॉडीज़ के पास रहने वाले लोग हैं वो लोग क्या करते हैं, अपने पैंट्स को शॉर्ट करवा लेते हैं। क्यों? आप देखोगे कि अगर आपका जो वाटर का काम है, अगर आप वाटर सोर्सेज के पास रह रहे हैं, नदियों के पास या फिर ओशंस के पास हम रह रहे हैं, तो आपको क्या देखने को मिलेगा बेटा, हम लोग अपने पैंट को शॉर्ट करा लेते हैं जिससे क्या हो, वो ज़्यादा ज़्यादा भीगे ना, ठीक है। तो ये भी एक एडॉप्शन है जो हमने किसके ऊपर किया है बेटा, वहाँ के लोकल रिक्वायरमेंट्स की तरफ। अब आता है बेटा फूड पैटर्न जैसा जस्ट अभी डिस्कस किया है इसके ऊपर वाले टॉपिक के अंदर, तब हमने क्या फील किया बेटा कि हमारा जो फूड है कहीं ना कहीं वो डिपेंड करता है हमारे आसपास मिलने वाले फूड प्रोडक्ट्स के ऊपर। चलो आप देखोगे बेटा कहीं ना कहीं जो राजस्थान वाला एरिया है यहाँ पर आपको बाजरे का यूज़ देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करेंगे नॉर्थ इंडिया की तो यहाँ पर वीट का ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है। अगर हम कुकिंग ऑयल की बात करें तो आप देखोगे मस्टर्ड ऑयल को यूज़ किया जाता है, ठीक है। मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल यूज़ किया जा रहा है फूड को कुक करने के लिए। और उसके साथ साथ आप देखोगे अगर हम थोड़ा सा मूव करके जाते हैं कहाँ पर, साउथ इंडिया के अंदर, तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बेटा राइस का ज़्यादा यूज़ मिलेगा, ठीक है। कोकोनट ऑयल जो है उसका ज़्यादा यूज़ मिलेगा। और जो सी फूड की अवेलेबिलिटी है, मतलब जैसे फिशेज हो गई तो वो लोग क्या करते हैं बेटा, क्रैब्स हो गया, इन सारी चीज़ों को एज अ फूड कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो फूड पैटर्न किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है बेटा, किसी भी एरिया के अंदर रहने वाले लोगों की रीजनल रिक्वायरमेंट्स और उनका फूड पैटर्न इसके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए अब हमने डिस्कस कर लिया बेटा ये सारी चीज़ों को, बट एक बिगेस्ट फैक्टर बच रहा है बेटा जब हम डाइवर्सिटी की बात करते हैं और उसके बारे में बात ना करें इंडिया के रहते हुए, तो आप देखोगे कहीं ना कहीं हम कुछ चीज़ों को मिस कर रहे हैं। अब ये क्या है, तो इसको आप डिस्कस करेंगे बेटा रिलीजियस बिलीफ्स, ठीक है। आप देखेंगे कि हमारा जो रिलीजन है हमको क्या करता है बेटा, यूनाइट करता है। आप इंडिया की बात करें तो आपको कई सारे रिलीजन्स देखने को मिलते हैं। आपको यहाँ पर क्रिश्चियनिटी देखने को मिलती है बेटा, इस्लाम देखने को मिलता है, हिंदुइज़्म देखने को मिलता है, ठीक है, बौद्धिज़्म, जैनिज़्म, तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। तो आप देखोगे religion is the biggest bounding force among the people. अब क्या करते हैं आप देखोगे जो सेम रिलीजन वाले लोग हैं वो अपने आप को एक दूसरे के थोड़ा ज़्यादा क्लोज पाते हैं। अगर हमारा रिलीजन सेम है तो हम कहीं ना कहीं खुद को एक बाउंड पाते हैं, एक बाउंडेशन पाते हैं लोगों के द्वारा। एक जो पर्सन है वो दूसरे पर्सन अगर वो सेम रिलीजन से बिलोंग कर रहे हैं तो वो क्या होंगे, थोड़ा ज़्यादा क्लोज होंगे, ठीक है। अब इससे और क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, आप देखोगे कहीं ना कहीं उनका जो वर्शिपिंग का वे है, द वे ऑफ वर्शिपिंग, पूजा करने का तरीका है, उनके जो रिचुअल्स होंगे वो कहीं ना कहीं कैसे होंगे बेटा, एक जैसे ही देखने को मिलेंगे मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है। आप देखोगे जो हिंदूज हैं ज़्यादातर कहाँ पर जाएंगे, टेम्पल के अंदर जाएंगे, ठीक है। एक बाउंडिंग वाला फोर्स हो गया। अगर हम इस्लाम को फॉलो करते हैं तो हम कहाँ पर जाएंगे बेटा, मस्जिदों के अंदर जाएंगे। मोस्ट ऑफ द केसेस के अंदर यही होता है, ठीक है ना। तो अब आप देखोगे कि ये जो रिलीजन है हमारा, ये क्या कर रहा है, लोगों को बाउंड कर रहा है, लोगों को एक साथ लेकर आ रहा है, यूनाइट कर रहा है, ठीक है। तो आप देखोगे कि people have their own belief and rituals. अगर हम बात करेंगे तो अगर हम हिंदूज़ के फेस्टिवल्स की बात करें तो वो अलग देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो आप देखोगे हिंदूज़ के अंदर होली, दीपावली, रक्षाबंधन, ये सारी चीज़ें सेलिब्रेट की जाती हैं। और अगर हम देखें तो आपको क्रिश्चियंस के अंदर क्या देखने को मिल रहा है बेटा, क्रिसमस देखने को मिलता है, ठीक है। तो हमारे कंट्री के अंदर डिफरेंट जो रिलीजन्स हैं वो कहीं ना कहीं लोगों को क्या काम कर रहे हैं बेटा, लोगों को यूनाइट करने का काम कर रहे हैं। और अगर हम इंडिया की बात करें तो डाइवर्सिटी के अंदर जो रिलीजन है बेटा कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा फैक्टर प्ले करता है, ठीक है बेटा, एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। अब देखेंगे रिलीजियस बिलीफ्स क्या कर सकता है। रिलीजियस बिलीफ के अंदर फिर हम देखेंगे बेटा डिफरेंट कास्ट को, ठीक है। तो अब देखोगे जो कास्ट है बेटा वो लोग फिर क्या होगा, एक और एक और बाइंडिंग फोर्स हो जाएगा, ठीक है। तो जो सेम कास्ट के लोग हैं वो अपने आप को ज़्यादा क्लोज पाएंगे, क्योंकि जो उनकी थिंकिंग है, जो उनके बिलीफ्स हैं वो एक जैसे होते हैं, ठीक है बेटा। तो अब हमने डिस्कस कर लिया हमारे इस टॉपिक को कि डाइवर्सिटी क्या है और इसके डिफरेंट रीजंस क्या-क्या होते हैं, ठीक है बेटा।